हेलो साथियों, नमस्कार। मैं ज्ञानेंद्र सिंह आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं Galaxy Classes में। भाई सभी को राम राम, राधे राधे, सत श्री अकाल, आदाब। साथियों सभी लोग भाई फटाफट लाइव आ जाएंगे, सेशन की शुरुआत हो चुकी है और क्लासेस को अपने दोस्तों में, अपने कोलीग्स में शेयर जरूर कर दीजिएगा। आज हम लोग बात करने वाले हैं SSC CPO के next P P Y Q questions जो आए हुए हैं उन पे हम डिस्कस करेंगे। और आज हम देखते हैं पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर कौन सा आ रहा है। तो पहला क्वेश्चन है बच्चों इंडियन पॉलिटी से है और देखेंगे क्या क्वेश्चन है भैया। कह रहा है which commission was appointed by the central government to examine issue related to central state relationship. भैया हम सब लोग जानते हैं केंद्र राज्य संबंध जो है, केंद्र राज्य जो संबंध है ये आपसे पूछा गया है। भारत के संविधान के आर्टिकल दो सौ छियालीस से लेकर दो सौ छियासठ के बीच में इसको रखा गया है, केंद्र राज्य संबंध के बीच में। मंडल आयोग आप जानते हैं कि ये ओबीसी कमीशन के लिए बनाया गया था मंडल आयोग, और सरकारिया कमीशन जो है इसमें आपका आता है। नानावटी आयोग जो बनाया गया था ये जो है गुजरात दंगे की जांच के लिए बनाया गया था, है ना, गुजरात दंगा जो है की जांच के लिए बनाया गया था, आप सब लोग जानते हैं, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाता है सरकारिया कमीशन। ध्यान रखना सरकारिया कमीशन ये बनाया गया था लगभग नाइनटीन एटी सिक्स के समय ये बनाया गया था केंद्र राज्य संबंध के बीच में, ठीक है ना, केंद्र राज्य संबंध के बीच जो है ये बनाया गया था इसके निर्धारण के लिए, ठीक है बच्चों, ओके। हाँ चलेंगे आगे, अगले प्रश्न पे आते हैं। तो केंद्र राज्य संबंध ये पॉइंट आपका क्लियर हो जाता है। साथियों एक बात का ध्यान रखना, मंडल कमीशन जब आया था तो उसने ही क्लासीफाई किया था कि ये इस जाति के हैं, या उसके पहले कोई जातियों का डेफिनेशन नहीं था। मंडल कमीशन से पहले क्या था ना, पिछड़े वर्ग में जो तमाम प्रकार की जातियां देखने को मिलती है वो जातियों का डेफिनेशन वहां बहुत ही कम देखने को मिलता था। उसी के बाद से डेफिनेशन आना शुरू हो जाता है। कह रहे हैं which muscles in the skin contract to make the hairs on the our skin stand up straight, okay, when we are cold और फ्राइटनेस। ओके, जब हम अत्यधिक ठंड लगती है, जब हमें अत्यधिक ठंड लगती है हम भयभीत होते हैं, ओके, तो कौन सी मांसपेशियों के सिकुड़ जाने के कारण रोंगटे खड़े हो जाते हैं, ये आपसे पूछ रहा है। तो ये है आपका इलास्टिन है या एपिडर्मिस है या कोलेजन है या अरेटर पिली है। तो आपको बताना है क्या हो जाएगा अरेटर पिली, इसमें आपका क्या हो जाएगा अरेटर पिली। देखिए क्या होता है ना, ध्यान रखना, ये पिली क्या होता है, ये हेयर स्ट्रक्चर होते हैं आपके। दरअसल ये पिली या पिलाई जब शब्द आप पढ़ते होंगे तो आप चले जाते होंगे प्रोकैरियोटिक सेल्स में जाते हैं। जब प्रोकैरियोटिक सेल्स जब आप पढ़ते हैं तो प्रोकैरियोटिक सेल्स में आप देखेंगे, जब प्रोकैरियोटिक सेल्स में क्या होते हैं, यहाँ पे छोटे छोटे ऐसे बाल जैसे हेयर स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है ना। तो हेयर स्ट्रक्चर ऐसे होते हैं, तो दो तरह के स्ट्रक्चर होते हैं। एक स्ट्रक्चर होता है इसको बोलते हैं फिब्री, है ना, और एक होता है पिलाई, जिसको आप सब लोग कहते हैं, क्या बोलते हैं, पिलाई। तो ये जो पिलाई होता है ये स्मॉल हेयर स्ट्रक्चर होता है, स्मॉल हेयर स्ट्रक्चर होता है, और ये जो होता है ये लॉन्ग हेयर स्ट्रक्चर होता है, लॉन्ग हेयर स्ट्रक्चर होता है। इनका काम क्या होता है, एग्रीगेट करने का, संयुग्मन करने का। जैसे क्या होता है, सेल एक दूसरे पे चिपकते हैं। जैसे आपने देखा होगा और टेनिस की बॉल देखते होंगे, जब आप लोग क्रिकेट खेलते हैं, नई नई जब गेंद लेके आते हैं तो उस पर बाल मतलब ऐसे रोए निकले होते हैं, रोए निकले होते हैं, है ना। तो जब आप बैटिंग करते हैं तो रोए की वजह से जल्दी से स्ट्रोक नहीं लग पाता, तो क्या करते हैं बहुत से लोग उसमें कीचड़ या मिट्टी से उसको धुल देते हैं या फिर उसको जला देते हैं, आपने अक्सर देखा होगा, तो स्ट्रोक लगना शुरू हो जाता है। आप उसी नई गेंद को पानी में डुबो करके दीवार पे मारेंगे तो उसके जो रोए होते हैं उसके भी स्ट्रक्चर दीवारों पर दिखने लगते हैं। तो ये जो आप देखते हैं फिब्री पिलाई, ये क्या करते हैं, एग्रीगेट करने का काम करते हैं। तो यहीं पे आपका जो हो जाता है पिलाई जो है, इसी का संबंध रोंगटे से ही होता है। यानी अरेटर पिलाई जो होता है ये इंसानों के, हाँ ये ये क्या है, ये एक जो है एक मांसपेशी का हिस्सा होता है और ये सिकुड़ जाने से रोंगटे खड़े हो जाने, यानी कि रोंगटे का हिस्सा होता है ये, ठीक है ना। बाल, गूज पिंपल्स जिसको आप कहते हैं, रोंगटे खड़े हो जाना, ठीक है, हाँ ये है गूज गूज बम्प्स, ये देखिए लिखा हुआ है। ओके, अगला क्वेश्चन क्या है, in which year was the first ever motion to remove a Supreme Court justice signed by one zero eight member of the parliament. Okay, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने के लिए एक सौ आठ संसद सदस्यों द्वारा हस्ताक्षरित प्रस्ताव पहली बार किस वर्ष लाया गया था, यह आप सभी से पूछा जा रहा है। यानी कि पहली बार एक सर्वोच्च न्यायालय के जज को हटाए जाने के लिए एक सौ आठ सांसदों द्वारा हस्ताक्षरित प्रस्ताव पहली बार लाया गया था। ये कब लाया गया था ये आप सभी से पूछा जा रहा है। तो साथियों ये लाया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे, जब त्रिशंकु सरकार बनी गई थी तब, ठीक है ना, उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है। ओके, चलेंगे अगले क्वेश्चन में आते हैं। अगले क्वेश्चन में आते हैं, which of the following is the outer layer of the earth that is made up of plate which fit together like a jigsaw puzzle. निम्नलिखित में से कौन सी पृथ्वी की बाहरी परत है जो आरा पहेली की तरह एक साथ विन्यासित प्लेटों से बनी होती है? आपसे पूछ रहा है लिथोस्फीयर, बायोस्फीयर, मीसोस्फीयर या आपका हो जाता है एस्नोस्फीयर या जिसको बोलते हैं दुर्बलता मंडल। आपको बताना है इसका क्या हो जाएगा सही आंसर। देखिए आपका पूछ रहा है क्या पृथ्वी की बाहरी परत क्या होती है। जैसे आप देखते होंगे ये पृथ्वी आपकी हो जाती है, ठीक है। अब पृथ्वी में कई तरह की परत होती है, तीन बेसिक परत होती है। एक तो इसके नीचे आप देखेंगे ये लिक्विड फॉर्म में आपका जो होता है ये आपका होता है मेंटल, ठीक है, ये होता है मेंटल। ये ऊपर जो होता है ये आपका होता है क्रस्ट, ठीक है, जिसको हम कहते हैं भूपर्पटी, ठीक है, भूपर्पटी, ठीक है, या फिर एक अगले लैंग्वेज में इसको कह सकते हैं स्थल मंडल। क्या कह सकते हैं? स्थल मंडल, ठीक है, स्थल मंडल इसको आप कह सकते हैं, ठीक है, ओके। और ये अंदर जो पार्ट होता है ये होता है कोर। अब इसको जब आप ऐसे डिवाइड कर लेते हैं और इसके जो है ऊंचाई के बारे में देखते हैं तो ये आपका जो कोर हो, ये आपका क्रस्ट हो जाता है। इसकी जो मोटाई होती है पाँच से लगभग तीस किलोमीटर के आसपास होती है। इसके बाद फिर आपका ये मेंटल हो जाता है। मेंटल की जो मोटाई होती है लगभग दो सौ से लेकर के उनतीस सौ किलोमीटर तक होती है। इसके बाद ये कोर जो होता है आपका, ये उनतीस सौ किलोमीटर से लेके तिरसठ सौ इकहत्तर किलोमीटर तक आपका कोर होता है। अब ये जो डिवीजन का काम करते हैं इसको बोलते हैं मोहोबिक, मोहोबिक डिसकंटिन्यूटी इसको बोलते हैं, और इसको बोलते हैं गुटेनबर्ग, ध्यान रखना गुटेनबर्ग डिसकंटिन्यूटी इसको बोलते हैं। तो मोहोबिक क्या करता है, क्रस्ट और मेंटल को सेपरेट करता है। गुटेनबर्ग क्या करता है, कोर को मेंटल से सेपरेट करता है। ठीक है भैया, तो ये सारी चीजें। तो आपका जो अपर लेयर होता है ये सिलिका और एल्यूमिनियम से मिलकर बना है, मेंटल सिलिकॉन और मैग्नीशियम से मिलकर बना है, कोर आपका निकिल और फेरस से मिलकर बना हुआ है। ठीक है, ओके। तो ऊपर का जो पार्ट हो जाता है साथियों, तो ऊपर का पार्ट हो जाता है, बाहरी परत जो हो जाती है लिथोस्फीयर। ठीक है, और इसी में बीच बीच में आप देखेंगे यहीं पर आपकी प्लेटें तैर रही हैं। यहाँ पे आप देखेंगे मेंटल में आपकी प्लेटें तैर रही हैं और इन्हीं प्लेटों के ऊपर आपका क्रस्ट टिका हुआ है। ठीक है, और इन्हीं प्लेटों में जब डिस्टर्बेंस होता है तो इसी से वॉल्केनोज इरप्शन होते हैं, इसी से भूकंप आता है, इसी से माउंटेन बनते हैं। ठीक है, ये सारा केस यहीं से होता है। ठीक है भैया, ओके। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस तक प्राप्त जानकारियों के अनुसार सूक्ष्म और लघु उद्यम के लिए क्रेडिट गारंटी फंड योजना के तहत आने वाले अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक द्वारा दिए गए ऋण की अधिकतम राशि क्या है। ये आपसे पूछ रहा है कि कोई भी जो शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक होते हैं, है ना, शेड्यूल्ड कॉमर्शियल जो बैंक होते हैं वो सभी कितने ज्यादा पैसे जो है लोन के रूप में दे सकते हैं एक माइक्रो एंड स्मॉल एंटरप्राइजेस को। ठीक है, आप बता सकते हैं कितने पैसे दे सकते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दो करोड़ रुपए, यानी दो सौ लाख रुपए। ठीक है, कि ठीक है ना, जो आपके एम एस एम ई होते हैं यानी कि जो स्मॉल और जो माइक्रो जो उद्यम हैं उनको क्रेडिट गारंटी कितने दे सकते हैं, दो करोड़ रुपए की। ठीक है, ओके, ध्यान रखना इस बात का। ठीक है, कितनी, दो करोड़ के आसपास। ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन आ रहा है आप सबका, how many site were chosen from India for the two thousand nineteen UNESCO Asian Pacific Award for the Cultural Heritage Conservation. ठीक है, ओके। यूनेस्को एशिया प्रांत सांस्कृतिक धरोहर संरक्षण पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस के लिए भारत के कितने स्थल चुने गए थे? तो साथियों भारत में कितने स्थल चुने गए थे यूनेस्को के द्वारा, तो ये ध्यान रखना, इसमें चार स्थल चुने गए थे। कितने स्थल चुने गए थे? चार स्थल आपके चुने गए थे। इस बात का सब लोग ध्यान रखेंगे। ठीक है, ओके, जिसमें धौलावीरा और राखी गढ़ी, ये तमाम सारे नाम आते हैं उसमें। कह रहे हैं a century is not enough, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। A century is not enough, ये मैंने आपको स्टैटिक gk में भी कई बार पढ़ाया है, स्टार लगा लेंगे। A century is not enough ये जो है आत्मकथा है एक भारत के क्रिकेटर के, और ये भारत के पूर्व कप्तान भी रहे हैं, और इनको आज भी भारत की क्रिकेट जगत में इनको दादा कहा जाता है, ठीक है, ओके। तो कौन है दादा? वो है सौरव गांगुली, ध्यान रखना सौरव गांगुली, ठीक है। सचिन तेंदुलकर साहब ने क्या लिखा है? Play playing it my way, ठीक है, प्लेइंग it my वे इन्होंने लिखा है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? <clears throat> Which of the following which of the following Indian city is included in the list of UNESCO World Heritage Site? आपसे पूछ रहा है इनमें से कौन सा शहर जो है यूनेस्को के सिटी में शामिल किया गया है, आपको बताना है। <clears throat> आपको बताना है अहमदाबाद, हैदराबाद, मुर्शिदाबाद या श्रीनगर। जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए आप सब लोग, क्या हो जाएगा इसका सही आंसर, जल्दी से कमेंट करेंगे आप सब लोग। हाँ, इसका सही आंसर हो जाता है साथियों अहमदाबाद, ठीक है। क्या हो जाता है? अहमदाबाद, ठीक है। और अहमदाबाद में ही आप देखेंगे बड़े स्थल हैं जो कि यूनेस्को से जुड़े हुए हेरिटेज साइट हैं। गांधी जी का सब पूरा जो कर्म भूमि रही है अहमदाबाद ही रही है, आप सब लोग जानते हैं, ठीक है। चाहे वो साबरमती आश्रम से जुड़ा हुआ हो या फिर गांधी जी के द्वारा किए गए अहमदाबाद मिल मजदूरों के लिए आंदोलन रहा हो, भूख हड़ताल रही हो, ये सब के सब लगभग लगभग। Which mineral is popular known as buried sunshine? Okay, किस खनिज को बरीड सनशाइन के रूप में भी जाना जाता है? लोहा, बॉक्साइट, मिका यानी अभ्रक या फिर कोल। देखिए आपसे पूछ रहा है कि बरीड सनशाइन के बारे में आपसे पूछ रहा है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, इस पे स्टार I am P के साथ साथ स्टार लगा लेंगे। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जिसको <clears throat> है ना आप सब लोग इसको अक्सर पढ़ते हैं, है ना, कहते हैं काला सोना भी कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? काला सोना भी कहते हैं। और इसका क्या हो जाएगा? कोयला। इसको और क्या कहते हैं? काला सोना भी कहते हैं, काला सोना भी कहते हैं यानी कि कोयला, ठीक है। इस बात का सब लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। क्या हो जाएगा? कोयला हो जाएगा, ठीक है, ओके। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? What is the primary function of the okay eccrine gland? Eccrine gland का प्राइमरी फंक्शन क्या होता है? To produce sweat, okay, पसीना उत्पन्न करना, ठीक है। इक्राइन ग्लैंड का काम क्या होता है? पसीना उत्पन्न करना, ठीक है। To produce colour of the skin, अच्छा त्वचा का रंग उत्पन्न करना, ठीक है।
टू प्रोड्यूस बॉडी हेयर, शरीर के रोम या बाल को उत्पन्न करना। टू प्रोड्यूस ग्रोथ हार्मोन्स, है ना, हार्मोन उत्पन्न करना। देखिए इक्राइन जो ग्लैंड होता है बच्चों, है ना, इक्राइन जो ग्लैंड होता है ये थोड़ा बहुत आ, मिला हुआ है लेक्राइमल ग्लैंड से, ध्यान रखना। लेक्राइमल ग्लैंड जो होता है वो आपके आई में होता है, आंख में होता है, जहां से आंसू निकलते हैं। तो लेक्राइमल याद रखना, जैसे आंख से आंसू निकलता है ऐसे इक्राइन जो ग्लैंड होता है वो क्या होता है, टू प्रोड्यूस स्वेट, ध्यान रखना पसीना, ध्यान रखना क्या हो जाएगा, पसीना हो जाता है, ठीक है, ओके ओके। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, okay, Edwin Lutyens and Herbert Walker are two architects credited to have designed the city of. Okay, कहा जाता है कि एडवर्ड लुटियंस और हर्बर्ट बेकर दो आर्किटेक्ट हैं जिन्हें शहर का डिजाइन तैयार करने का श्रेय दिया जाता है। आपको बताना है किसने तैयार किया है, आपको बताना है। देखें अगर चंडीगढ़ की बात करेंगे तो ये फ्रांसीसियों द्वारा डिजाइन किया गया शहर है, ठीक है। और बात करेंगे लुटियंस तो ये हो जाएगा आपका न्यू दिल्ली, और जिसमें आपका हो जाता है ईस्ट दिल्ली सबसे महत्वपूर्ण, ठीक है। और ईस्ट दिल्ली को ही हम सब लोग लुटियंस की दिल्ली भी कहते हैं। और आप जानते भी हैं कि एडवर्ड लुटियंस का नाम आता है किसमें, इंडिया गेट को डिजाइन करने में, और साथ ही साथ इनका एक नाम और आता है प्रेसिडेंट हाउस, ठीक है, राष्ट्रपति भवन, ठीक है, उनके निर्माण में भी या उनके आर्किटेक्चर में भी इनका नाम आता है एडवर्ड लुटियंस का, ठीक है, ओके। अगला क्या कह रहा है, हेमित्सु त्योहार इनमें से किस जयंती के रूप में मनाया जाता है। वैसे अगर आप देखेंगे हेमिस जो है साथियों, ध्यान रखना, हेमिस जो है उसका संबंध कहाँ से है, लद्दाख से है। कहाँ से है, लद्दाख से है, ठीक है ना, कहाँ से है, लद्दाख से है। और हेमित्सु जो है ये त्योहार कहाँ मनाते हैं, हाँ गुरु पद्म संभव, ये क्वेश्चन एक बार मैंने आपको बताया भी था, हाँ बिल्कुल, गुरु पद्म संभव, ध्यान रखना, गुरु पद्म संभव के जन्म जयंती पर मनाया जाता है। ये कहाँ मनाया जाता है साथियों, लद्दाख में मनाया जाता है। कहाँ पे, लद्दाख में मनाया जाता है, ठीक है, ओके, गुरु पद्म संभव, ठीक है, गुरु पद्म संभव के जन्म जयंती पर यह फेस्टिवल मनाया जाता है, कहाँ पर, लद्दाख में, ठीक है। अगला कह रहा है कि which one of the following can be categorize as a solution, निम्नलिखित में से किसको एक विलयन के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। विलयन की बात कर रहा है ये, कौन सा इसमें क्या है विलयन के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है, आप मुझे बताइए क्या है विलयन। <clears throat> हीरा है, समुद्री जल है, सॉल्ट है या कोयला है। आप मुझे बताइए इसमें कौन ऐसा है जो एक सोल्यूशन के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। हीरा एक कार्बन का ठोस रूप होता है, कार्बन का ठोस रूप होता है, कार्बन का ठोस रूप होता है, जबकि लवण जो है आपका है ना सोडियम क्लोराइड आपका है। उसके बाद कोयला भी आपका कार्बन का पार्ट होता है, ठीक है। समुद्री जल में वाटर आपका भी है, वाटर भी है, फ्लोरीन भी है, क्लोरीन भी है, ठीक है, सोडियम भी है, ये सब विलयन इसमें मिक्स हुआ है। तो आपका क्या हो जाएगा, आपका सी वाटर हो जाएगा। समुद्री जल क्या है, एक विलयन है, इस बात का सब लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न क्या है आपका, कह रहा है बसंत का त्योहार अली आई लिगांग। ओके, अली आई लिगांग है ना, Ali Ai Ligang a spring festival. Spring का मतलब होता है बसंत का मौसम, ठीक है, जो अभी चल रहा है, है ना, ओके। तो is associated with which state, अच्छा किस राज्य से संबंधित है? अली आई लिगांग जो है ये है सिक्किम नहीं, उड़ीसा नहीं, असम का है। ध्यान रखना ये किस स्टेट का है साथियों, असम स्टेट का है लाई आई लिगांग। और ये कौन सा त्योहार है, बसंत का त्योहार है, यानी बसंत के महीने में ये सेलिब्रेट किया जाता है। इस बात का सब लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, which substance which substance covers the root of the tooth. Okay, दांत की जड़ किस पदार्थ से आच्छादित होती है? ओके, पल्प से, डेंटिन से, इनेमल से, नहीं, सीमेंटम से, ठीक है, सीमेंटम। यहाँ पे क्या कह रहा है, दांत की जड़ किस पदार्थ से आच्छादित होती है, ठीक है, यानी कवर्ड होती है। दांत की जड़, जड़ मतलब जो रूट अंदर का जो होता है, क्योंकि ये सब क्या होते हैं, ऊपर के पार्ट होते हैं। डेंटिन जो होता है, अगर आप दांत को बनाते हैं ना इस तरीके से, दा, दांत को अगर आप ऐसे बनाते हैं, दांत को अगर आप बनाते हैं ऐसे करके, ऐसे दांत बनेगा आपका, ठीक है, दांत इस तरीके से आपका बनेगा। तो इसके अंदर का जो ये पार्ट होता है ये डेंटिन कहलाता है, ये आपका कहलाता है डेंटिन। <clears throat> डेंटिन। ऊपर का पार्ट जो होता है ये कहलाता है आपका इनेमल कहलाता है, है ना, जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर होता है इनेमल, सबसे हार्डेस्ट पार्ट होता है यही, ठीक है। और उसके जो यहाँ पे बीच में जो पार्ट्स होते हैं इसको पल्प्स कहा जाता है, इनके नीचे। और जो यहाँ पे जो रूट्स होती है, जो जड़ होती हैं, इनको कहा जाता है सीमेंटम, ठीक है ना, इसको कहते हैं सीमेंटम। ध्यान रखना इस बात का, जो रूट्स होती है, जड़ होती है, ठीक है। और आप जानते हैं इस दांत को बनाने में सबसे अधिक क्या है, कैल्शियम, और साथ ही साथ इसमें क्या होता है आपका, कैल्शियम के साथ साथ और क्या क्या होता है आप लोग मुझे बताएंगे, क्योंकि जो हड्डी होती है वो क्या होती है, हार्ड होती है, ठीक है ना। हाँ, हड्डी क्या होती है, हार्ड होती है, ठीक, ओके। <clears throat> Okay, अगला, what kind of relationship exist between income and demand. बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, इनकम और demand in case of normal goods. देखिए बच्चों ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कहते हैं कि जैसे जैसे इनकम बढ़ती है वैसे वैसे डिमांड बढ़ती है। ध्यान रखना, जैसे जैसे इनकम बढ़ती है वैसे वैसे डिमांड बढ़ती है। यहाँ पे एक क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि इनकम क्या कह रहा है, income and demand in case of normal. बाबू एक बात बताइए, आपकी इनकम मान लीजिए आज है कितना, दस हजार रुपये, तो आप डिमांड कितना करेंगे दस हजार के हिसाब से? देखिए आप एक वर्ड सुनते होंगे need want, need want and demand, and demand, ये तीन चीजें आप लोग पढ़ते हैं, नीड वांट एंड डिमांड, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछे what the difference among the need want and demand, अगर आपसे कोई पूछे कि नीड वांट और डिमांड में क्या अंतर होता है, आप क्या बताएंगे? आप बताएंगे कि सर जो बेसिक नेसेसरी होता है आपका उसको हम बोलते हैं नीड, जैसे रोटी कपड़ा मकान। अब ये कोई मैटर नहीं करता है कि रोटी किस चीज़ की बनी है, ये कोई मैटर नहीं करता है कि मकान एक बी एच के का है या चार बी एच के का है, ये कोई मैटर नहीं करता है कि कनॉट प्लेस में है या किसी गांव में है, ठीक है। और रोटी कपड़ा हो गया, कपड़ा कैसा है, चाहे टेरिकाट का है, टेरिलीन का है या कॉटन का है या और महंगा है, या तमाम कंपनी, तो कुल मिला के जो बेसिक नीड होता है वो हमारा कहलाता है नीड कहलाता है, रोटी कपड़ा मकान, ठीक है। उसमें कोई प्रकार का वो नहीं होता है कि भाई क्लास नहीं होता, उसमें कोई क्लास नहीं होता है कि इस कंपनी का शर्ट चाहिए हमको, है ना, बस रोटी कपड़ा मकान, ठीक। वांट का मतलब क्या होता है, जिसमें डिजायर होता है, यानी कि आपकी इच्छा होती है कि मेरी इच्छा है कि मैं फॉर्च्यूनर से घूमूं, मेरी इच्छा है कि मैं ऑडी से खरीद मैं ऑडी से घूमूं। ये क्या होता है, वांट। वांट मतलब आवश्यकता, मतलब आवश्यकता तो है बट हम उसको पूरा नहीं कर पा रहे हैं, राइट। तो नीड का मतलब क्या हुआ, जो बेसिक जरूरतें हैं। वांट का मतलब जिसमें हमारी डिजायर है, इच्छाएं हैं कि हमें ये मिल जाए, ठीक। और डिमांड का मतलब होता है एबल टू पे, ध्यान रखना, able to pay, able to pay मतलब जिस चीज को पे करने के लिए हम एबल होते हैं उसी का हम डिमांड करते हैं। मेरी बात समझना, जैसे मैंने कहा कि मैं जॉन प्लेयर की शर्ट पहनना चाहता हूं, ठीक है, तो ये वांट हो गया। लेकिन मैं शॉप पे गया, मैंने दो हजार रुपए दिया और जॉन प्लेयर की शर्ट खरीद के लेके चला आया, तो इसका मतलब क्या है, वो जो डिमांड थी वो डिमांड मैंने कब की, जब I have able to pay, मतलब जब हम उसको पे करने के लिए सक्षम हो गए तो उसको हमने क्या कहा, डिमांड। अगर हम किसी चीज को पे करने के सक्षम में नहीं है तो वो वांट कहलाता है। क्या कहलाता है, वांट। तो ये बेसिक डिफरेंसेस होते हैं नीड, वांट एंड डिमांड में, इस बात का ध्यान रखेंगे। अब बच्चों आपसे पूछ रहा है कि इनकम बढ़ेगी तो क्या बढ़ेगा, डिमांड बढ़ेगी। तो इसका मतलब क्या हो रहा है, डायरेक्ट रिलेशन हो रहा है, इनकम घटेगी डिमांड घटेगा।
इनकम बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगा, सिंपल सी बात है। तो कहाँ पे है लिया गया है? There is a direct relation. आपको ज्यादा कुछ पढ़ना ही नहीं है, आपको ज्यादा कुछ पढ़ना ही नहीं है मेरे प्यारे बच्चों, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि भारत के क्षेत्र में सभी प्राधिकरण नागरिक और न्यायिक सर्वोच्च न्यायालय के सहायक के रूप में काम करेंगे? मतलब क्या है कि जितने भी प्राधिकरण हैं, चाहे वो नागरिक हो चाहे न्यायिक हो, जैसे चाहे आपके सिविल कोर्ट हो, चाहे आपके जुडिशियल कोर्ट हो, चाहे आपके सेशनल कोर्ट हो, चाहे आपके लोकल कोर्ट हो, चाहे आपके डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो, चाहे आपके डिस्ट्रिक्ट को, चाहे आपके हाई कोर्ट हो, चाहे आपके एडिशनल हाई कोर्ट हो, ये सारे के सारे किसके सहायक के रूप में काम करेंगे? सुप्रीम कोर्ट के सहायक के रूप में काम करेंगे या उसके नीचे काम करेंगे या उसके असिस्टेंट के रूप में काम करेंगे। ये कौन से आर्टिकल में कहा गया है साथियों? आप सब लोग एक सौ चौवालीस आर्टिकल को लगा दीजिए, आपका आंसर बिल्कुल सही हो जाता है। अच्छा, आर्टिकल एक सौ सैंतीस क्या कहता है? इसमें आपको कहता है जुडिशियरी रिव्यू। साथियों ध्यान रखना, जुडिशरी रिव्यू की बात यहाँ पे किया गया है, जिसको हम बोलते हैं न्यायिक पुनरावलोकन। क्या कहते हैं? न्यायिक पुनरावलोकन। और एक बात ध्यान रखना, आपसे अगर पूछे कि न्यायिक पुनरावलोकन हमने किस देश से लिया है मेरे प्यारे बच्चों, तो आप कह देना साहब ये यू एस ए से लिया है। कहाँ से लिया है? यू एस ए, मतलब कहाँ से लिया है? अमेरिका से लिया है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। अच्छा, और आपसे अगर ये पूछे कि ये किसके टाइम पर आया था, तो आप जानते ही हैं ये शुरू से ही है हमारे भारत के संविधान के आर्टिकल नंबर एक सौ सैंतीस में, ठीक है। ओके, चलिए अगले पॉइंट पर चलते हैं। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है आप सबको? ओके, अगला question, King George fifth, okay, किस वर्ष भारत में ताज ग्रहण किया था? भैया आप सब लोग जानते हैं किंग जॉर्ज फिफ्थ जो थे ये भारत में आए थे और इनके सम्मान में क्या हुआ था? दिल्ली दरबार का आयोजन, दिल्ली दरबार का आयोजन, दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था। और इसी के स्वागत में स्वागत में जनगण मन गाया गया था, जनगण मन गाया गया था, गाया गया था, गाया गया था। और यह दिल्ली दरबार आयोजन का कौन सा संस्करण था? तीसरा संस्करण था। और साथियों ये कौन सा ईयर था? उन्नीस सौ ग्यारह। कौन सा? उन्नीस सौ ग्यारह। इस बात का सब लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है, उन्नीस सौ ग्यारह।
How many polity does the institutional mechanism of the federalism accommodate? Okay, संघवाद के संस्थागत तंत्र में कितने राज्य की व्यवस्थाएं होती हैं? संघवाद, ध्यान रखना क्या कह रहा है, संघवाद के संस्थागत तंत्र में कि, में कितनी राज्य की व्यवस्थाएं होती हैं? तो भैया इसमें क्या होती है, दो व्यवस्थापिकाएं होती हैं। कितनी होती हैं? दो, दो व्यवस्थापिकाएं होती हैं, इस बात का ध्यान रखेंगे, है ना। ओके, दो व्यवस्थापिकाएं होती हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किस, ध्यान रखना पहले इंग्लिश में देख लेते हैं आप लोग। हाँ, क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किस देश की सरकार के बीच एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है? ये क्वेश्चन से फिर से पढ़ना, किस देशों के सरकारों के बीच अंतर्राष्ट्रीय समझौता है जिसका उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि जंगली जंतुओं और पादपों की प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के कारण उनके अस्तित्व को खतरा नहीं है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, स्टार लगा लेना। अच्छा क्वेश्चन है मेरे प्यारे बच्चों, स्टार लगा लेना। क्या कह रहा है, International agreement between government that aim to ensure that international trade in the specimens of the wild animal and plant does not threaten their survival. ये आपसे पूछ रहा है, तो ये मेरे प्यारे बच्चों ये किसका है? तो मेरे प्यारे बच्चों जल्दी से आप लोग मुझे बताएंगे <clears throat> ये अस्तित्व में खतरा नहीं है, ये कौन सा समझौता है? तो ये समझौता है C I T I S, ध्यान रखना C I T I S ये समझौता है, ध्यान रखना। ब्रिक्स और ओपेक और गाट का इसमें कोई संबंध नहीं है, इसका संबंध इकोनॉमी से है, इसका संबंध ऑयल से है, इसका संबंध जो है आपका जो है ब्रिक्स का मतलब क्या है, इसमें आपके पांच देश छह देश हैं, ठीक है, और ये आपस में जो है समझौते करते हैं व्यापार को लेकर के, ठीक है। लेकिन इसमें क्या है, जंतुओं और पादपों की प्रजातियों को कोई खतरा ना हो इसलिए इन सब पे सिग्नेचर किए हैं, उसका नाम है C I T E S, ठीक है। ये बात आप सब लोग ध्यान रखें, ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन, छोटी आंत और बड़ी आंत के जंक्शन से जुड़ी थैली को क्या कहा जाता है? मेरे प्यारे बच्चों ध्यान रखना, अगर मैं बात करता हूं छोटी आंत, तो ये छोटी आंत कहने के लिए छोटी होती है साथियों, लेकिन ये बड़ी होती है, क्योंकि इसकी लंबाई क्या होती है, ज़्यादा होती है। इसकी लंबाई क्या होती है, लगभग लगभग सात मीटर के आसपास होती है, ठीक है। और इसके बाद फिर यहीं पर एक चैम्बर होता है जिसको हम सब लोग बोलते हैं सीकम। क्या बोलते हैं इसको? सीकम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सीकम बोलते हैं। और यहीं पर एक पार्ट होता है, है ना, और इसी से जुड़ा हुआ एक पार्ट होता है आपका जिसको हम सभी लोग कहते हैं बड़ी आंत। ये आपका हो जाता है बड़ी आंत। अब आप देख पा रहे होंगे कि बड़ी आंत है तो छोटी, बट क्या है यहाँ पे क्या है, ये एनस के साथ जुड़ जाती है डिफिकेशन में, ये हो जाती है आपकी लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है। और यहीं पर आपका जुड़ा होता है अपेंडिक्स का पार्ट, ठीक है, यहीं पे आपका अपेंडिक्स का पार्ट होता है।
और यहीं पे आपका सीकम। तो ये जो खाना होता है <clears throat> लगभग अस्सी परसेंट डाइजेशन आपका कहाँ हो जाता है, कहाँ हो जाता है? छोटी आंत में। और यहीं पर आप देखेंगे उंगली नुमा ऐसे आकृतियां होती हैं जिनको विलाई कहा जाता है। क्या कहा जाता है? विलाई कहा जाता है। और ये क्या करती हैं, जो एब्जॉर्ब फूड होते हैं उसमें से क्या करती हैं, वो न्यूट्रिशंस को एब्जॉर्ब करती हैं, ठीक है। उसके बाद फाइनल जो एब्जॉर्प्शन होता है वो कहाँ होता है? लार्ज इंटेस्टाइन में होता है, ठीक है। तो सीकम इसको बोलते हैं साथियों, इस बात का ध्यान रखेंगे। क्या बोलेंगे? सीकम इसको बोलेंगे, ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? स्थल मंडल, जलमंडल और वायुमंडल, ठीक है, ओके। स्थल मंडल, जलमंडल और वायुमंडल, ठीक है, के बीच संपर्क का संकीर्ण क्षेत्र जहां प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव मौजूद हैं उन्हें क्या कहा जाता है? बच्चों उन्हें क्या कहते हैं? जहां पर वनस्पतियां पाई जाती हैं, वन्यजीव पाए जाते हैं, उनको क्या कहा जाता है? हालांकि वो पार्ट किसका है? स्थल मंडल का ही पार्ट है, बट जनरली उसको क्या कहते हैं? आप मुझे बताइए, आपसे अगर कोई पूछे <clears throat> आपसे अगर कोई पूछे कि वो चीज बताइए, वो जगह बताइए या उस एरिया को बताइए जहां पर वनस्पतियां और जंगली जानवर रहते हैं या उनके पाए जाने की संभावनाएं होती हैं, उनको आप क्या बोलेंगे? जल्दी से मुझे बताइए, बहुत सा आसान सा सवाल है। क्या बोलेंगे उसको? बायोस्फीयर कहेंगे। क्या बोलेंगे? बायोस्फीयर बोलेंगे, जैवमंडल आप बोलेंगे। क्या बोलेंगे बच्चों? जैवमंडल आप इसको बोलेंगे, ठीक है, ओके। समझ में आ रहा है ना? क्या बोलेंगे? जैवमंडल बोलेंगे, ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन, पंचायती राज संरचना में कितने स्तर होते हैं? साथियों पंचायती राज व्यवस्था में कितने चरण होते हैं? तो ध्यान रखना, कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पर एक ही चरण है, कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पर दो चरण हैं, कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पर तीन हैं। एकलौता बंगाल ऐसा है जहां पे चार चरण हैं। कितने हैं? चार चरण हैं। तो ज्यादातर स्टेट में कितने हैं? तीन चरण हैं। चाहे वो पंचायत में आ जाए, जिसको हम क्या बोलते हैं, पंचायत में एक होता है ग्राम स्तर पर, एक होता है ब्लॉक स्तर पर और एक होता है जिला स्तर पर। ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत, ब्लॉक स्तर पर जिला परिषद और उसके बाद फिर सॉरी उसको बोलते हैं ब्लॉक काउंसिल, ठीक है, क्षेत्र परिषद, और एक होता है जिला स्तर पर जिला परिषद, ठीक है, ये होता है, ठीक, ओके। ऐसे आप म्यूनिसिपालिटी में आ जाएंगे, एक होता है आपका नगर पालिका परिषद, है ना, और एक होता है म्युनिसिपालिटी, एक होता है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, ठीक है। और चौथा क्या होता है? मेट्रोपॉलिटन, जैसे दिल्ली, मुंबई, है ना, चेन्नई, ये सब होते हैं महानगर, जिनको आप कहते हैं महानगर पालिका। तो जनरली आप सब बोलेंगे पंचायती राज के कितने फेज हैं? तीन फेज हैं जनरली क्या है, लेकिन किसी किसी स्टेट में कितने हैं बच्चों? दो, जैसे केरल में हो गया, जम्मू कश्मीर में हो गया, कितने? दो, ठीक है। पूर्वोत्तर में आप जाएंगे तो वहां पर पंचायती राज व्यवस्था नहीं है, वहां पर क्या है, इसकी जगह पर शेड्यूल्ड ट्राइब जो है उसके लिए व्यवस्था बनाई गई है, जनजातीय परिषद बनाया गया है। क्या बनाया गया है? ट्राइबल काउंसिल बनाया गया है, ठीक है, ओके। आपसे कह रहा है कौन सा रासायनिक सिद्धांत, कौन सा रासायनिक सिद्धांत यह प्रतिपादित करता है कि C O two carbon dioxide की घुलनशीलता बढ़ाने के लिए शीतल पेय और सोडा की बोतल को उच्च दाब पर सील किया जाता है? आप मुझे बताइए। ध्यान रखना ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। आपने देखा होगा जैसे कोई भी बॉटल लेके आते हैं, चाहे वो लेमन सोडा का हो, चाहे सोडा का हो या कोल्ड ड्रिंक का हो, तो आप हल्का सा अगर उसको आप जो है थोड़ा सा कर देते हैं तो <clears throat> वो क्या करते हैं, उस पर एक प्रेशर बन जाता है और जल्द से जैसे जैसे ढक्कन खुलता है फट से वो बाहर निकल जाता है, तो एक प्रेशर बनता है। कार्बन डाइऑक्साइड उसमें क्या मिली होती है, कार्बन डाइऑक्साइड होती है। और ये क्या है, हेनरीज लॉ के, ये किसका लॉ है, हेनरी का लॉ है। इस बात का सब लोग ध्यान रखेंगे, किसका है, हेनरी का लॉ है, ठीक है, हेनरी का लॉ है। <coughs> अगला क्वेश्चन कह रहे हैं कि तापमान परिवर्तन, ध्यान रखना, तापमान परिवर्तन, तुषार क्रिया, पादपों, जंतुओं तथा मानवीय गतिविधियों के कारण घुली चट्टानों का विघटन और अपक्षय क्या कहलाता है, क्या कहलाता है? देखो भैया सिंपल बात है यार, देखो the breaking up and decay of expose rocks by the temperature changes, forest action, plant, animal and the human activity is called. Simple question, फिर से पढ़ो, फिर से क्वेश्चन पढ़ो, आंसर मिल जाएगा। तापमान में परिवर्तन, तुषार क्रिया, तुषार क्रिया का मतलब क्या होता है, मतलब जो हल्का, हाँ फ्रोस्ट, ये देखिए फ्रोस्ट, ठीक है, फ्रोस्ट जो तुषार मतलब जो ओले पड़ते, मतलब क्या बोलते हैं, ओस, ओस, ओस कह सकते हैं, ओस टाइप का होता है तुषार, पाला जिसको कहते हैं, पाला, हाँ पाला, ठीक है। पादपों पर, जंतुओं पर तथा मानवीय गतिविधियों के कारण खुली चट्टानों का विघटन और अपक्षय क्या कहलाता है, क्या कहलाता है? वेथरिंग कहलाता है, अपक्षय कहलाता है। इसमें और क्या कहलाता है, अपक्षय कहलाता है, और अपक्षय अपक्षय कहलाता है, ठीक है। यहाँ दो दो बार इसने रख दिया है, है ना, ये क्या है, अपक्षय कहलाता है, ठीक है, हाँ ओके। एरोजन अपक्षरण नहीं कहलाता है, अपक्षय कहलाता है। इस बात का सब लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन है, दो हज़ार उन्नीस आई सी सी मैच रेफरी के अंतर्राष्ट्रीय पैनल में नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन है? G S Lakshmi, Diana Edulji, Jhulan Goswami, Sudha Shah. क्या हो जाएगा इसका सही आंसर, क्या हो जाएगा इसका सही आंसर, जल्दी से मुझे बताएंगे। डायना एडुलजी होगा या जीएस लक्ष्मी होगा? जल्दी से कमेंट करिए भैया, जल्दी से जल्दी कमेंट करिए क्या होगा इसका सही आंसर। तो सही आंसर हो जाएगा जीएस लक्ष्मी, ध्यान रखना क्या हो जाएगा, जीएस लक्ष्मी हो जाएगा, ठीक है साथियों। अगला क्वेश्चन, Which river has tributaries by the name of name of Dri, Mathun, Talon, Eme, Ahi, Emra and Awa? बाप रे बाप, मिला लीजिए भैया, इसको स्टार लगा लीजिए, हैशटैग भी कर लीजिए। आपको एक साथ इतनी नदियों की जानकारी यहाँ पे आपको दी जा रही है। द्री, मथुन, तलोन, एमे, अही, एमरा, ठीक है, ये आवा सहायक नदियां हैं, किसकी हैं मैं आपको बता रहा हूं। ये वो नदियां हैं जिसको हम सभी लोग असम में ब्रह्मपुत्र के नाम से जानते हैं और अरुणाचल प्रदेश में अरुणाचल प्रदेश में दिबांग के नाम से जानते हैं। अच्छा, तो यहां पर क्या हो जाएगा, दिबांग। ये सब सहायक किसकी है, दिबांग की। इसके अलावा और सुन लीजिए इसकी सहायक और कौन कौन है, मानस, धनसिरी, है ना, मानस, धनसिरी, और एक नदी और है जिसको हम बोलते तिस्ता, तिस्ता। ये सब के सब क्या है, ब्रह्मपुत्र की सहायक है, या इनको दिबांग बोल सकते हैं। ये सब क्या हो जाएंगी, सहायक हो जाएंगी, ठीक है, ओके, ठीक है। गोदावरी, लोहित, अच्छा लोहित भी है इसमें, देखो एक नाम और आ गया लोहित, देख लीजिए लोहित, लोहित भी इसी की सहायक हो जाती है, ठीक है भैया, ओके, लोहित भी इसी की सहायक हो जाती है दिबांग की। और इसी दिबांग को ब्रह्मपुत्र में क्या कहते हैं, ओ असम में क्या कहते हैं, ब्रह्मपुत्र कहते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, Which of the following metal is pure form has the highest melting point? भैया आप सब लोग देखते होंगे कि जो बल्ब होता है, है ना, आप आजकल तो एल ई डी बल्ब का जमाना आ गया, नहीं पहले जो हम लोग पीला बल्ब यूज करते हैं हंड्रेड वाट का, या तमाम जगह पर फ्यूज तार लगे होते तो वो अमूमन किस तार के होते, ऐसे तार के होते हैं जिनका क्या होता है, हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है। क्या होता है, हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, ठीक है भैया। हाई मेल्टिंग पॉइंट होने का मतलब क्या होता है कि जल्दी से मेल्ट नहीं होंगे, ठीक है, नहीं तो हल्के फुल्के तार लगा देंगे तो जल्दी से मेल्ट हो जाएंगे, और मेल्ट हो जाएंगे तो वो ब्रेक हो जाएंगे, ब्रेक हो जाएंगे तो फिर क्या होगा, बार बार हम फ्यूज चेंज करेंगे। ऐसे में हम कौन से तार का इस्तेमाल करते हैं, टंगस्टन। इनमें सबसे ज्यादा जो सबसे ज्यादा जो हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है वो किसका होता है, टंगस्टन का होता है। ध्यान रखना इसका किसका होता है, टंगस्टन का होता है, ठीक है, ओके। लगभग तीन हजार के आसपास इसका होता है, तीन हजार डिग्री सेल्सियस। श्रीरंगपट्टनम, बच्चों आप सब लोग जानते हैं श्रीरंगपट्टनम ये कहाँ पे है, तमिलनाडु में है, और ये राजधानी हुआ करती थी हैदर अली और टीपू सुल्तान की। आगे देखें, श्रीरंगपट्टनम में टीपू सुल्तान की हार के बाद अंग्रेजों के साथ एक सहायक गठबंधन के तहत मैसूर पर किसने शासन किया? गंगाओं ने, कदम्बों ने, वाडियारों ने या पंड्यनों ने, किसने यहाँ पर शासन किया था? बच्चों एक बात ध्यान रखना, ये जो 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 क्या कहते हैं मद्रास में एक जगह पढ़ते हैं ओडियार, पढ़ते नहीं पढ़ते हैं वोडियार, आपको याद होगा इंडियन होम रूल लीग की स्थापना एनी बेसेंट ने ओडियार में किया था ना। ओडियार कहाँ पे है? मद्रास में ही है। तो वो ओडियार जो है एक प्रकार के वंशज थे, जातियां थीं जिनको आ, कह सकते हैं अंग्रेजों से काफी हेल्प मिलता था और वो अंग्रेजों की सहायता भी करते थे। तो बाद में उनको बेनिफिट क्या मिला कि जब चार मई चार मई सत्रह सौ निन्यानवे को टीपू सुल्तान की हत्या हो जाती है, क्योंकि उनके बच्चों को गिरफ्तार कर लिया गया था और गिरफ्तार करने के बाद अंग्रेजों ने टीपू सुल्तान से तीन करोड़ रुपए की मांग की थी, ठीक है। और बाद में जो है उनके जो है किले के पास टीपू सुल्तान की हत्या कर दी जाती है, लॉर्ड वेलेजली के टाइम की बात है, सत्रह सौ निन्यानवे की। तो फिर बाद में जो है वोडियारों को जो है वहां पर सौंप दिया गया कि आप जो है श्रीरंगपट्टनम का शासन करिए और आप हमें जो है टैक्स पे करते रहिए, ठीक है। अंग्रेजों का मोटिव क्या था? टैक्स लेना, बाकी शासन करने में बहुत इंटरेस्टेड नहीं थे वो। तो बाद में इनका जो है इंटरेस्ट जगने लगा कि नहीं अब हम शासन भी करेंगे। लेसलपतु, ध्यान रखना क्या कह रहा है, लेसलपतु किस भारतीय राज्य का एक लोक नृत्य है? लेसलपतु आपसे पूछा है कौन से भारत के राज्य का एक लोक नृत्य है। आप मुझे बताइए कहाँ का लोक नृत्य है लेसमपतु, जल्दी से मुझे बताएंगे कहाँ का है, है ना। ये लेसमपतु वहीं का है जहाँ का एक फेस्टिवल है हार्नबिल, ध्यान रखना हार्नबिल। तो जहाँ पे हार्नबिल का फेस्टिवल है वहीं पर लेसलपतु भी है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? नागालैंड हो जाता है, ठीक है, ओके। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्या कह रहा है, पादप जगत में फर्न और फर्न सहयोगी, ठीक है, okay, fern and fern alliance belongs to which group, किस ग्रुप से संबंधित है बताइए मुझे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। फर्न और फर्न से संबंधित जो है ये किससे जुड़े हुए हैं आप सभी लोग को बताना है, किससे जुड़े हुए हैं? जिम्नोस्पर्म है, थैलोफाइटा है, ब्रायोफाइटा है या फिर टेरिडोफाइटा है। क्या बोलेंगे आप सब लोग, ये किसका हिस्सा है? थैलोफाइटा नहीं, ब्रायोफाइटा, ठीक है, ओके, टेरिडोफाइटा। पादप जगत पूछ रहा है, ध्यान रखना पादप जगत में फर्न के सहयोगी पूछ रहा है, तो आपका हो जाएगा टेरिडोफाइटा, ठीक है, ओके। पेड़ सुखाए होते, बड़े होते हैं, लंबे चौड़े, ठीक है। Who became the Nawab of Bengal after the death of Ali Vardi Khan? Okay, Ali Vardi Khan का नाती था बच्चों, वो नाती था, नाती, अली वर्दी खान का नाती था और गद्दी पर बैठा था बीस फरवरी सत्रह सौ छप्पन को, ठीक है। और बीस जून सत्रह सौ सत्तावन प्लासी की लड़ाई में वो मारा गया था और उसे हम सभी लोग कहते हैं सिराजुद्दौला।
क्या कहते हैं? सिराजुद्दौला, ठीक है। सिराजुद्दौला के बाद मीर जाफर गद्दी पर बैठता है। मीर जाफर के बाद इसका भती जो है दामाद मीर कासिम, ठीक है, और मीर कासिम के बाद फिर से मीर जाफर गद्दी पर बैठता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, किस खोजकर्ता ने चौदह सौ अट्ठानबे में भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज किया था? बहुत आसान सा सवाल है, जल्दी से मुझे बताएं। थॉमस कोरियट ने, मेगास्थनीज ने, मार्को पोलो ने, Vasco da Gama. Marco Polo नहीं, मार्को पोलो की अगर मैं बात करूंगा तो ये दो बार भारत आया, दो बार भारत आया, भारत आया, एक बार बारह सौ बारह सौ छिहत्तर के आसपास, एक बार बारह सौ बानबे के आसपास ये आया था, ठीक है। तो ये दो बार आया था। ये कहाँ का यात्री था? इटली की, इटली का यात्री था, ठीक है, ओके। इसने चाइना की यात्रा भी की और लंबे समय तक ये चाइना में रहा है। तो आप लोग मुझे बताएंगे क्या हो जाएगा इसका सही आंसर। देखो <clears throat> अगर मैं इंडिया की बात करूं तो ये इंडिया आपका है, इसके बाद फिर ये आप देखेंगे ये आपका क्या हो जाता है, अफ्रीका, अफ्रीका हो जाता है, और ये आपका हो जाता है Cape of Good Hope, Cape of Good Hope, ठीक है। और ये हो जाता है आपका पुर्तगाल, क्या हो जाता है? पुर्तगाल। और यहाँ से यात्री जो है निकलता है केप ऑफ गुड होप के रास्ते, ये यहाँ पे पहुंचता है सत्रह मई चौदह सौ अट्ठानबे को, और उसका नाम क्या है? वास्को डी गामा। ये पहला यात्री था जो पहुंचा था, पहला जो यात्री था वास्को डी गामा जो पहुंचा था, ठीक है। समुद्री रास्ते की खोज किया था, किस रास्ते से? केप ऑफ गुड होप के रास्ते से, ठीक है, ओके, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अलास्का, ध्यान रखना अलास्का अगर आप मैप बनाएंगे तो अलास्का ये है आपका, ये है अलास्का, क्योंकि ये आप देख पा रहे हैं, ये है आपका कनाडा, ये है आपका थोड़ा सा रुक जाइए, ये है आपका यू एस ए, यू एस ए, और यहाँ पे आपका मैक्सिको है, और इसके अलावा दस देश और छोटे छोटे हैं, और यहाँ पे है आपका अलास्का, ये है आपका अलास्का। अलास्का ये पहले रूस का हिस्सा हुआ करता था, किसका? यू एस एस आर का हिस्सा हुआ करता था, बट प्रेजेंट टाइम पे ये यू एस ए का हिस्सा है, ठीक है ना, ये यू एस ए का हिस्सा है। और बच्चों एक बात ध्यान रखना, उनचास लैटिट्यूड लाइन से ये अलग होता है। कौन? कनाडा और कौन आपका? कनाडा और कौन आपका? अमेरिका अलग होता है। और चौबीस डिग्री लैटिट्यूड से अलग होता है कौन? अमेरिका और मैक्सिको। अब आपसे पूछा है अलास्का और उत्तरी कनाडा जैसे ध्रुवीय देशों में जब आकाश में चमकीले रंग प्रदर्शित होते हैं तो उस भौतिक परिघटना को क्या कहा जाता है? आपसे पूछा गया है उस भौतिक परिघटना को क्या कहा जाता है। जल्दी से मुझे बताएंगे आप सब लोग, ठीक है, हाँ जल्दी से मुझे बताएंगे।
जल्दी से मुझे बताएंगे, जल्दी से मुझे बताएंगे क्या कहा जाता है। अरोरा बोरियालिस, स्टार सोवर या एक्टिव गैलेक्टिक न्यूक्लियस या स्टार इंट्रिक्सिन्स या हाँ ल्यूमिनोसिटी, क्या कहा जाता है? जल्दी से मुझे बताएंगे। एक होता है अरोरा ऑस्ट्रेलिस, एक होता है अरोरा बोरियालिस। तो उत्तर में जो होता है अरोरा बोरियालिस होता है, साउथ में जो होता है अरोरा ऑस्ट्रेलिस होता है। तो ये कहाँ पे है आपके? नॉर्थ में ही है आपके, कनाडा वगैरह ये सब कहाँ है? नॉर्थ में। तो क्या हो जाएगा? अरोरा ऑस्ट्रेलिस हो जाएगा, अरोरा बोरियालिस हो जाएगा, ठीक है, ओके। प्रकाश है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किस राज्य में पूर्वजों की पूजा से संबंधित त्योहार मी दम मी फी, मी दम मी फी, ये पूर्वजों से संबंधित पूजा होती है, मनाया जाता है। जैसे आप सब लोग देखते होंगे आ, उत्तर भारत में विशेष तौर पर या लगभग लगभग सभी भारत भारत में लगभग लगभग सभी जगह पर आपने एक चीज़ देखा होगा कि आ, एक सावन के आसपास एक महीना होता है पंद्रह दिन का, जिसमें होता है पितृपक्ष उसको बोलते हैं ना। आपने देखा होगा पितृपक्ष होता है। आप सब लोग अपने घर में पूछेंगे तो आप सबको पता होगा पितृपक्ष का जो समय होता है I think शरदीय नवरात्रि से पहले होता है, ठीक है। हाँ, तो पितृपक्ष करीब करीब पंद्रह दिन का चलता है और उस पितृपक्ष में क्या होता है, जो पितर या हमारे पूर्वज जिनकी डेथ हो चुकी है उनको उनके वंशज लोग जो है पानी पिलाते हैं और जो है उनके मतलब पूजा पाठ करते हैं। अगर आप देखेंगे तो पितृपक्ष में ये और पिंड दान करते हैं, है ना। इसके लिए देखते होंगे आप सब लोग जो है पिंड दान करने के लिए लोग गया जाते हैं, है ना। गया गया मतलब हाँ बिहार जाते हैं, गया जाते हैं, पिंडदान वहाँ करते हैं, फिर वहाँ से लौट के आते हैं तो श्रीमद् भागवत कथा सुनते हैं। श्रीमद् भागवत कथा सुनने के बाद जो है आ, लोगों को, अपनी बिरादरी के लोगों को या सबको खिलाते पिलाते हैं। तो ऐसी मान्यता है कि उनके जो पितर होते हैं उनको पूरी तरह से मोक्ष मिल जाता है, ऐसी मान्यता है। तो पितृपक्ष इसको अमूमन देखते होंगे। तो ठीक उसी तरीके से ये ये जो है फेस्टिवल होता है मी दम मी फी, मी दम मी फी जो है अपने पूर्वजों की पूजा से संबंधित त्यौहार होता है। ये आपका कहाँ का है? असम का है। इसको आप लोग नोट कर लेना और हैशटैग कर लेना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, ठीक है। स्क्रीनशॉट इसका लेकर रख लेना आप सब लोग, ठीक है, ओके ओके, ठीक है ठीक है। चले अगले प्रश्न पे आते हैं। क्या कह रहा है, एन बी ए खेल में खेलने वाले पहले भारतीय मूल के पहले खिलाड़ी कौन है? तो ये इसमें कौन है? सिम भुल्लर है। ये तो अभी बहुत ज़्यादा फेमस हुए थे, ठीक है। एन बी ए खेल में खेलने वाले पहले भारतीय मूल के खिलाड़ी जो है वो कौन है? सिम भुल्लर है। ओके, अगला क्वेश्चन क्या आ जाता है आपका, The free voice on democracy culture and the nation, ओहो, इस पुस्तक के लेखक कौन है? आप लोग मुझे बताइए। ये पुस्तक के लेखक वही व्यक्ति हैं जिनको रमन मैग्सेसे अवार्ड भी दिया गया है, ध्यान रखना। और कुछ दिन पहले वो एन डी टी वी के एक बहुत बड़े आ, जो है समाचार वक्ता भी थे और बड़े पढ़े लिखे भी हैं और उनका संबंध बिहार से है। तो बच्चों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? रवीश कुमार। ध्यान रखना क्या हो जाएगा? रवीश कुमार, ठीक है। इनको रमन मैग्सेसे अवार्ड भी दिया गया है, आप सब लोग जानते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है? मराठा साम्राज्य और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रतिनिधियों ने किस वर्ष में सालबाई की संधि की थी? सालबाई की संधि जो है ये किस समय की गई थी साथियों, ये आप सबको बताना है। और सालबाई की संधि जिस समय हुई थी उस समय अगर आपसे पूछा जाए तो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल जो थे, गवर्नर जनरल ऑफ जो बंगाल थे उनका नाम था वॉरेन हेस्टिंग्स। क्या नाम था? वॉरेन हेस्टिंग्स। क्या नाम था? वॉरेन हेस्टिंग्स था और उन्हीं के समय हुआ था। और सालबाई की संधि जो हुई थी वो सत्रह सौ बयासी में हुई थी मेरे प्यारे बच्चों, ध्यान रखना, सत्रह सौ बयासी में हुई थी, ठीक है ना, ओके, सत्रह सौ बयासी में हुई थी। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक दो हज़ार उन्नीस में भारत की रैंकिंग क्या थी? हालांकि अब आप दो हज़ार चौबीस में जा रहे हैं तो दो हज़ार चौबीस या दो हज़ार तेईस की रैंकिंग याद करके जाएंगे, ये आपके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप इसकी रैंकिंग को याद कर करें, ठीक है, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी नहीं है, ठीक है। फिलहाल इसका सही आंसर हो जाएगा सेवेंटी नाइन्थ रैंकिंग। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, as per the constitution of India, okay, the subject of livestock and animal husbandry is included in the, okay, Bharat के संविधान के अनुसार पशुधन और पशुपालन का विषय शामिल किया गया है किसमें? रेजिडुअरी लिस्ट में, अवशिष्ट सूची में, या स्टेट लिस्ट। स्टेट लिस्ट का मतलब होता है राज्य सूची, क्या होता है? राज्य सूची, ठीक है, या यूनियन लिस्ट में या कॉन्करेंट लिस्ट में, आपको बताना है कहाँ पे है इसको। तो बच्चों अगर हम आर्टिकल की बात करेंगे तो ये आपके आर्टिकल नंबर अड़तालीस में है। कहाँ पे है? अड़तालीस में है। कहाँ पे है? अड़तालीस में है। किसका हिस्सा है? डी पी एस पी का हिस्सा है मेरे प्यारे बच्चों, ये डी पी एस पी का हिस्सा है। और आपसे ये पूछ रहा है कि इस लिस्ट में है, तो आप सब लोग जान लीजिए कि ये लिस्ट में है, आपके स्टेट लिस्ट में है। किसमें है? राज्य सूची में। पशुधन और पशुपालन, मछली पालन, है ना, ये सब किसमें है? स्टेट लिस्ट में है।
अभिजीत विनायक बनर्जी को किस क्षेत्र में उनके योगदान के लिए नोबेल मेमोरियल पुरस्कार उन्नीस से सम्मानित किया गया है? भौतिकी, रसायन, साहित्य या इकोनॉमिक्स? जल्दी से मुझे बताएंगे किस फील्ड के लिए इनको दिया गया है ये अवार्ड, जल्दी से मुझे बताएंगे। तो इनको दिया गया है अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स के लिए, ठीक है। नोबेल मेमोरियल पुरस्कार दूसरा पुरस्कार होता है, ध्यान रखना, ये नोबेल नहीं होता, ये अलग है, नहीं तो तुम लोग नोबेल पुरस्कार समझ जाओ। भारत में national food for work programme, very very important question है, या आप स्टार लगा लीजिए क्वेश्चन, ध्यान रखना ये क्वेश्चन पूछा गया है। National food for work programme किस वर्ष शुरू किया गया था, आपको बताना है कौन से वर्ष इसको शुरू किया गया था। जल्दी से आप सब लोग मुझे बताएंगे क्या होगा। दो हज़ार इक्यानवे, दो हज़ार दो, दो हज़ार चार ये शुरू किया गया था। National food for work programme दो हज़ार चार में शुरू किया गया था। कब शुरू किया गया था? दो हज़ार चार में, ठीक है ना, ओके। अगले क्वेश्चन में आते हैं। वर्ष दो हज़ार दस में एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय रोवर कौन है? ओके, दो हज़ार दस में एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले रोवर कौन है? रोवर प्लेयर कौन है? स्वर्ण सिंह, ओके, दत्तू बबन भोकानल, दुष्यंत चौहान। आंसर करेंगे भैया सब लोग इसमें। दत्तू भोकानल और बजरंग लाल ठाकर, बजरंग लाल ठाकर, बजरंग लाल ठाकर से ठाकर, राज से ठाकर, ओके रोवर, ठीक है, बजरंग लाल ठाकर कर लीजिएगा आप सब लोग। बजरंग लाल ठाकर आपका क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा साथियों, ध्यान रखना यहाँ पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है भारत के किस गवर्नर जनरल ने सत्रह सौ बहत्तर, तो बच्चों सत्रह सौ बहत्तर आपसे बोल रहा है तो यहाँ पर कोई और हो ही नहीं सकता, बल्कि हो सकते हैं कौन? वॉरेन हेस्टिंग्स हो सकते हैं। अब आइए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। प्रत्येक जिले में दो अदालतें निर्मित की थी, एक फौजदारी और दूसरी थी दीवानी। यानी दीवानी मतलब होता है सिविल कोर्ट, फौजदारी मतलब होता है सेशन कोर्ट या क्रिमिनल कोर्ट, ठीक है, ओके, बिल्कुल ठीक है। वॉरेन हेस्टिंग्स साहब ने ऐसा किया था, बिल्कुल ठीक है। और इन्हीं के टाइम पर सत्रह सौ चौहत्तर में सुप्रीम कोर्ट भी बना था। ओके, ठीक है, समझ में आ रहा है सभी को? हाँ समझ में आ रहा है, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन पैंतालीस क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से क्या एंजियोस्पर्म की एक विशिष्ट विशेषता है? एंजियोस्पर्म मोटी छाल होती है क्या? नहीं। स्मॉल रूट्स छोटी जड़ें नहीं, धसी होती हैं। ओके, लॉन्ग लीफ पत्ते चौड़े लंबी होती है? नहीं, ये होते हैं कॉन्सिलेट सीड्स होते हैं, संगुप्त बीज होते हैं। बिल्कुल ठीक आंसर है ये, बिल्कुल एंजियोस्पर्म की बात कर रहा है। ओके, संयुक्त बीज होते हैं, ठीक है, बिल्कुल सही आंसर है। ओके चलिए, ओके अगले प्रश्न पे आते हैं। ओके, क्या कह रहा है भैया, भारत के सर्वोच्च, क्या कह रहा है क्वेश्चन में, भारत के सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कारों में से एक ज्ञानपीठ पुरस्कार की शुरुआत कब की गई थी? जल्दी से मुझे बताएंगे, ज्ञानपीठ पुरस्कार की शुरुआत कब की गई थी? ज्ञानपीठ पुरस्कार की शुरुआत कब की गई, जल्दी बताइए। ओके, ज्ञानपीठ पुरस्कार की शुरुआत कब की गई थी? आंसर हो जाएगा नाइनटीन सिक्सटी वन। क्या हो जाएगा? नाइनटीन सिक्सटी वन हो जाएगा। ठीक है, ओके, चलिए अगले क्वेश्चन में आते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस क्या कह रहा है, पी एस ए विश्व रैंकिंग में शीर्ष दस में स्थान पाने वाले पहले भारतीय पुरुष स्क्वैश खिलाड़ी कौन है? जल्दी से आप सब लोग मुझे बताएंगे कौन हो जाएंगे। ये हो जाएंगे सौरव घोषाल। क्या हो जाएंगे? सौरव घोषाल हो जाएंगे। ठीक है बच्चों, ओके, अगले क्वेश्चन में आते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस क्या कह रहा है, किस अर्थशास्त्री ने अठारह सौ सत्रह में तुलनात्मक लाभ और विशेषज्ञता के आधार पर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार सिद्धांत विकसित किया था? जल्दी से मुझे बताएंगे किसने विकसित किया था, आप सब लोग जल्दी से। डेविड, क्या नाम है? डेविड रिकार्डो। ध्यान रखना डेविड रिकार्डो इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में आते हैं। क्वेश्चन नंबर उनचास क्या कह रहा है, अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस तक भारत में कितने नाभिकीय विद्युत संयंत्र मौजूद हैं? ग्यारह, सात, नौ, पांच। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से मुझे बताएंगे। सात, ध्यान रखना यहाँ पे कितने थे, सात। ओके, और आइए देखते हैं last question, question number last, किस खनिज को मूर्खों का सोना कहा जाता है? तो किस खनिज को मूर्खों का सोना कहा जाता है? पायराइट आपका हो जाएगा सही आंसर। ओके प्यारे बच्चों, पायराइट हो जाएगा आपका सही आंसर। ठीक है, ओके, चलते हैं आज की क्लास को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। मिलेंगे सुबह स्टैटिक gk की क्लास में, तब तक सभी को राम राम, जय हिंद।